आज 31 जुलाई 2024 है। सबसे पहले हम बात करते हैं सिनॉप्टिक सिचुएशन की। The cyclonic circulation over north east Assam and neighbourhood now lies over South Assam and extends up to 0.9 kilometres above mean sea level. इसके अलावा the cyclonic circulation over Jharkhand and neighbourhood now lies over Gangetic West Bengal and neighbourhood and extends up to 3.1 kilometres above mean sea level. साथ ही साथ the monsoon trough at mean sea level now passes through Ganganagar, Hisar, Delhi, Hardoi, Dehri, Purulia, Sagar Islands and then east southeastwards to northeast Bay of Bengal. और lastly the cyclonic circulation over Bangladesh and neighborhood at 3.1 kilometers above mean sea level has become less marked. अब रही बात weather forecast की हमारे रीजन की, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के अनेक स्थानों में मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। साथ ही साथ असम और मेघालय के अधिकांश स्थानों में मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है और साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। डे टू में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के अनेक स्थानों में मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। वहीं अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के अधिकांश स्थानों में मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। डे थ्री में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के अनेक स्थानों में मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। वहीं अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के अनेक स्थानों में, अधिकांश स्थानों में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वहां पर मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। और डे फोर और डे फाइव में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के अधिकांश स्थानों में मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। वेदर वार्निंग की बात करें तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डे वन में असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग होने की संभावना है। साथ ही साथ मिजोरम के एक या दो स्थानों में एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल होने की संभावना है। इसके अलावा असम, मेघालय और मणिपुर के एक या दो स्थानों में heavy to very heavy rain होने की संभावना है और नागालैंड और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में हैवी रेनफॉल होने की संभावना है। रही बात थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग की, तो ये हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग हो सकती है। इसके अलावा ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि असम, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम के एक या दो स्थानों में heavy to very heavy rainfall होने की संभावना है और साथ ही साथ नागालैंड और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में हैवी रेनफॉल होने की संभावना है। डे थ्री की बात करें तो डे थ्री में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, Assam, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग होने की संभावना है। वहीं हैवी रेन एक्सपेक्ट किया जा रहा है एक या दो स्थानों में अरुणाचल प्रदेश, Assam, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के। डे फोर में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अरुणाचल प्रदेश, Assam, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग होने की संभावना है। साथ ही साथ ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अरुणाचल प्रदेश, Assam, मेघालय और नागालैंड के एक या दो स्थानों में हैवी रेनफॉल होने की संभावना है। और डे फाइव में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अरुणाचल प्रदेश, Assam, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग होने की संभावना है। वहीं ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम लोग कि Assam और मेघालय के एक या दो स्थानों में heavy to very heavy rainfall बारिश होने की संभावना है। और साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के एक या दो स्थानों में हैवी रेन होने की संभावना है।